इंसानों को उम्र कैद की सज़ा मिलती है तो आप सभी ने देखा और सुना होगा। लेकिन क्या आपने कभी सुना है कि किसी जानवर को उम्र कैद की सज़ा दी जा रही है? या ये सुना है कि किसी बंदर को उम्र कैद की सज़ा दी जा रही है? जी हाँ, आप सही सुन रहे हैं। हाल ही में एक मामला सामने आया है UP के Kanpur से, जहां Kalua नाम के एक बंदर को उम्र कैद की सजा सुनाई गई है। जानकारी निकालने पर सामने आया कि Kalua नाम का ये बंदर पहले एक तांत्रिक के पास रहता था। तांत्रिक की मौत हो गई, लेकिन वो इस बंदर को मांस खिलाता था और जब से इस बंदर को जू में लाया गया है तब से ही ये लोगों को काटने का काम कर रहा है। इसके पहले जब ये बंदर पकड़ा नहीं गया था तब ये जंगल से अचानक शहरी इलाके में प्रवेश कर गया और वहां पर इसने कई लोगों को काट कर नुकसान पहुंचाया। जू में लाकर रखने के बावजूद भी बंदर के स्वभाव में अब तक कोई बदलाव नहीं देखा गया। वो अन्य बंदरों के साथ नहीं रहता है। कोई अगर बुलाए तो आराम से जाता है और फिर अचानक से हमला बोल देता है। इस बंदर ने अपने स्वभाव के चलते एक बच्ची की भी जान ले ली थी। इसने बच्ची के गले पर हमला किया था, जिससे बच्ची की मौत हो गई थी। जू प्रशासन और डॉक्टरों द्वारा बंदर को सुधारने के लिए काफी प्रयास किए गए, लेकिन अब तक इस बंदर की हरकतें ठीक नहीं हुई है और ये लगातार अभी भी लोगों को काटने का काम कर रहा है। इसे खुला नहीं छोड़ा जा सकता क्योंकि ये कभी भी किसी को भी नुकसान पहुंचा जाता है। इसके पहले की क्षमता की बात की जाए तो ये पहले भी एक दिन में 20 से 25 लोगों को अपना निशाना बना चुका है और अब अगर इसे वापस छोड़ा जाता है तो ये फिर से लोगों के लिए खतरा बन सकता है। और इन्हीं सभी बातों को ध्यान में रखते हुए प्रशासन ने इस बंदर को उम्र कैद में रखने की ठानी है ताकि इसके हमले से लोगों को बचाया जा सके। और शायद इतने दिन बंद रहने के बाद इस बंदर के स्वभाव में कोई बदलाव आ जाए, ये भी कयास लगाए जा रहे हैं। लेकिन ये पहला ऐसा मामला होगा जहां पर किसी जानवर को उम्र कैद की सज़ा सुनाई गई है।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.